हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से मेरी एक नई वीडियो में दोस्तों। आज मैं बात करने वाला हूँ आर्बिट्रॉन ड्रॉप के बारे में दोस्तों। दोस्तों ये पंद्रह एमएल की एक ड्रॉप आती है दोस्तों, इसका बनाया जाता है मेडली फार्मास्यूटिकल लिमिटेड कंपनी द्वारा दोस्तों। दोस्तों इसमें iron, folic acid, vitamin B twelve, lysine hydrochloride होता है दोस्तों। और दोस्तों बात कर लेते हैं इसके कॉम्पोजिशन की। दोस्तों इसमें एलिमेंटल आयरन पच्चीस एम जी में, फोलिक एसिड दो सौ एम सी जी में, विटामिन बी ट्वेल्व पाँच एम सी जी में और लाइसिन हाइड्रोक्लोराइड दो सौ एम जी में होता है दोस्तों। अब बात करते हैं इसके प्राइस की। तो दोस्तों इसका जो प्राइस होता है वो नाइन्टी थ्री रुपये यानी कि तिरानवे रुपये की आपको एक ड्रॉप किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाती है दोस्तों। दोस्तों इस ड्रॉप का काम क्या होता है मैं बता दूं आपको दोस्तों। ये बच्चों में आयरन की कमी को दूर करता है या जिन बच्चों में खून की कमी हो जाती है उसको पूरा करता है दोस्तों। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके यूज़ के बारे में, कौन कौन सी बीमारियों में से डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं दोस्तों। तो दोस्त जब बच्चों में जनरल वीकनेस होने लगती है या जल्दी जल्दी बच्चे बीमार हो जाते हैं तो उन सारी कंडीशनों में इस ड्रॉप का प्रयोग किया जाता है दोस्तों। और दोस्तों बच्चों को बार बार सर्दी जुकाम खांसी होने लगती है या दोस्तों बच्चों में आयरन की बहुत ज़्यादा डेफिशिएंसी हो जाती है तो दोस्तों इस ड्रॉप का प्रयोग किया जाता है दोस्तों। और दोस्तों जब बच्चों में खून की कमी हो जाती है या बच्चों में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो जाती है और दोस्तों फोलिक एसिड की कमी हो जाती है तो इस ड्रॉप का प्रयोग किया जाता है और डॉक्टर भी इसे बहुत ज़्यादा प्रिस्क्राइब करते हैं। और जो बच्चे जन्म से ही कमज़ोर होते हैं दोस्तों या शारीरिक उनमें कमज़ोरी होती है तो उसको पूरा करती है और बच्चों को हेल्दी बनाती है दोस्तों। और दोस्तों मैं बता दूं जिन बच्चों का दिमाग या दोस्तों इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर होता है उसको मजबूत बनाता है दोस्तों। या दोस्तों जिन बच्चों की हड्डियाँ मजबूत नहीं होती उनको ये मजबूत बनाता है। और दोस्तों जिन बच्चों को कैल्शियम की कमी होती है उसको ये पूरा करता है दोस्तों और डॉक्टर भी इसे प्रिस्क्राइब करते हैं दोस्तों। जिन बच्चों को दोस्तों भूख नहीं लगती या दोस्तों वे दूध पलटते हैं तो उस सारी कंडीशन में इस ड्रॉप का प्रयोग किया जाता है दोस्तों। और दोस्तों साथ ही साथ मैं बता दूं जो बच्चे दुबले पतले होते हैं उनको ये हेल्दी बनाने में, स्ट्रॉन्ग बनाने में इसका बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिजल्ट है दोस्तों। और दोस्तों इसका इस्तेमाल भी बहुत ज़्यादा किया जाता है। तो दोस्तों ये देखो जिसके यूजेस। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसके डोजेस के बारे में। तो दोस्तों जो नवजात बच्चे होते हैं या नवजात शिशु होते हैं उसमें जो इसकी डोज होती है वो तीन से चार बूंद दिन में दो बार देनी होती है सुबह शाम। और जो छः महीने के बच्चे होते हैं उनमें इसकी डोज दस से बारह बूंद दिन में दो बार सुबह शाम। और दोस्तों जो एक साल से ऊपर के बच्चे होते हैं उनमें इसका जो डोज होती है वो एक एम एल दिन में दो बार देनी होती है सुबह शाम। तो दोस्तों ये थी इसकी डोज। और दोस्तों इसे डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अनुसार इसकी डोज को घटा बढ़ा सकते हैं, ये बच्चे के वेट और एज के अकॉर्डिंग दी जाती है दोस्तों। अब बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो दोस्तों इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट नहीं हैं। अगर हाँ किसी बच्चे को इसकी ओवरडोज दे देते हैं तो उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि दोस्तों बच्चा दूध पलट सकता है या उसको बेचैनी हो सकती है या दोस्तों वोमिटिंग हो सकती है। तो ये उसके कुछ कॉमन से साइड इफ़ेक्ट हैं दोस्तों। और दोस्तों मैं बता दूँ, इसमें एक ड्रॉपर होती है जिसकी मदद से दोस्तों ये दी जाती है। तो दोस्तों ये थी कुछ छोटी सी जानकारी आपको मेरी वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें दोस्तों।